जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा है the simple interest on a sum of rupees rupees for ten year is three one three zero. If the principal become five times after five year then what will be the total interest obtain after ten year. यानी एग्जामिनर ने कहा कि उसके पास कुछ अमाउंट था, उसने उसे फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दिया, दस साल के लिए दिया और साधारण ब्याज की दर पे उसे इकतीस सौ तीस रुपये मिले। बट कहता है यदि वो पहले पाँच साल के लिए उस अमाउंट को चढ़ाता और पाँच साल के बाद प्रिंसिपल को फाइव टाइम्स कर देता तो उसे टोटल इंटरेस्ट कितना मिलता, ये एग्जामिनर ने क्वेश्चन मुझसे पूछा है। तो देखिए यहाँ मुझे गिवन दे रखा है, ये टेन टेन ईयर दे रखा है और ये इकतीस सौ तीस रुपये दे रखे हैं, यानी कि दस साल में कितना इंटरेस्ट हो गया मेरा इकतीस सौ तीस। तो एक साल का मैं इंटरेस्ट निकालने निकाल सकता हूँ, इससे टेन से डिवाइड करूंगा इसको। इकतीस सौ तीस को अगर मैं टेन से डिवाइड करूंगा तो मुझे कितना का इंटरेस्ट मिल जाएगा, मुझे ये पाँच साल का मिल जाएगा। यानी कि फर्स्ट ईयर का अगर मैं इंटरेस्ट निकालूं, क्योंकि दस साल का तो डायरेक्ट मैं आधा लिख लेता हूँ, थ्री वन थ्री जीरो बाय में टू, तो ये मेरे पास फर्स्ट फाइव ईयर का मेरे पास इंटरेस्ट आ जाएगा। अब कह रहा है कि नेक्स्ट फाइव ईयर में वो प्रिंसिपल को डबल कर रहा है। अगर वो प्रिंसिपल को डबल करेगा तो आपका क्या होगा, अमाउंट यानी कि इंटरेस्ट वो भी आपका डबल हो जाएगा। तो इसको मैं इकतीस सौ तीस बाय में टू इंटू में फाइव से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा, आफ्टर फाइव ईयर का इंटरेस्ट आ जाएगा। इन दोनों इंटरेस्ट को जब आप जोड़ेंगे जोड़ेंगे तो आपके पास जो आएगा वो टोटल इंटरेस्ट आएगा। एक बार चेक कर लेते हैं, तो पहले इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, जीरो पाँच तिया पंद्रह, तेरह पंजे पैंसठ और पाँच तिया पंद्रह, three one three zero zero eight और ये मेरे पास हो जाएगा आपका सेवन और ये एट और वन। इसको डिवाइड करेंगे हम टू से, तो ये क्या दो निम अट्ठारह, सात दो तिया छः, एक और दो निम अट्ठारह, यानी कि जो जो आंसर आना चाहिए वो आंसर कितना आएगा नाइन थ्री नाइन जीरो, यानी कि ऑप्शन जो सी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आइए एक बार देखते हैं ये होता कैसे है, ये हुआ कैसे। देखिए एग्जामिनर ने कहा कि मेरे पास प्रिंसिपल अमाउंट कोई पी अमाउंट है और मैंने उसे एक फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी आर बाई हंड्रेड पे मैंने उसको दे दिया और टाइम पीरियड दिया उसने टेन ईयर, और कहता है टेन ईयर में जो टोटल इंटरेस्ट मिला वो इकतीस सौ तीस रुपये से मिला। तो यहाँ से मैंने पी की वैल्यू निकाल ली तो इकतीस सौ तीस यानी कि इससे ये जाएगा, तो इसका मतलब कि ये मेरे पास में क्या आएगा three one three double zero by में आर, ये मेरे पास क्या आ गया फिक्स अमाउंट आ गया, यानी प्रिंसिपल अमाउंट मेरे को मिल गया। अब वो कह रहा है कि नहीं, इसको मुझे दस साल के लिए नहीं चढ़ाना, इस प्रिंसिपल को पी इंटू में आर बाय में हंड्रेड इंटू में फाइव ईयर, मुझे पहले फाइव ईयर के लिए चढ़ाना है इसको। तो जैसे ही फाइव ईयर के लिए चढ़ाएगा तो इकतीस तीन सौ बाय में आर इंटू में रेट ऑफ इंटरेस्ट मेरी सेम है, आर बाय में हंड्रेड इंटू में फाइव ईयर, इसको मैं सॉल्व करूंगा तो ये मेरे पास तेरह पंचे पैंसठ और पाँच तीन पंद्रह, यानी कि ये मेरे पास पहले पाँच साल के लिए इंटरेस्ट कितना आएगा पंद्रह सौ पैंसठ रुपये आएगा। अब वो कह रहा है कि नहीं, प्रिंसिपल को क्या कर रहा है वो, जो प्रिंसिपल अमाउंट है उसको फाइव टाइम करता है, यानी कि फाइव इंटू में प्रिंसिपल कितना मेरे पास में ये आपका थ्री वन थ्री जीरो बाय में कितना हो जाएगा, बाय में आर इंटू में रेट ऑफ इंटरेस्ट मेरी फिक्स है आर, इंटू में क्या है नेक्स्ट फाइव ईयर के लिए इज इक्वल टू, तो इस आर से तो मेरा ये आर कटेगा, इस हंड्रेड से मेरा हंड्रेड कटेगा, यानी कि थ्री वन थ्री को मैं अगर ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करूँगा तो तेरह पंजे पैंसठ और पाँच तीन पंद्रह, काटा लगाऊंगा तो कितना होगा मेरे पास में तेरह दूनी छब्बीस और तीन दूनी छः, इसको जोड़ूंगा तो मेरे पास कितना होगा पाँच बारह और सात और एक आठ, और ये कितना हो जाएगा मेरे पास में आपका सात, तो सेवन एट टू फाइव फाइव यानी कि सेवन एट टू फाइव ये मेरे पास में ये नेक्स्ट फाइव ईयर के लिए मेरा इंटरेस्ट आएगा। इसको जोड़ूंगा तो मेरे पास जीरो छः और तीन कितना नौ मेरे पास में आ जाएगा आपका, ये आठ, छः तीन आठ पाँच तेरह और ये नौ, यानी कि जो इसका आंसर आएगा वो नाइन थ्री नाइन जीरो, यानी कि ऑप्शन क्या आएगा बी आएगा। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।